से जुड़ी हुई एक बहुत बड़ी खबर आपको बता दें, rahul gandhi ने kerala की wayanad seat छोड़ने का फैसला कर लिया है। rahul gandhi ने उत्तर प्रदेश की raebareli सीट पर सांसद रहने का बड़ा फैसला कर लिया है और अब wayanad सीट से priyanka gandhi यानी कि उनकी बहन चुनाव लड़ेंगी। priyanka gandhi का ये पहला चुनाव होने जा रहा है। चूंकि दोनों सीट यानी कि wayanad और raebareli दोनों सीटों से चुनाव लड़ा rahul gandhi ने, अब नियम के हिसाब से एक सीट उन्हें छोड़नी होगी। अब माना पहले भी यही जा रहा था, अटकलें लगाई जा रही थी कि जिस सीट को rahul gandhi छोड़ेंगे हो सकता है कि उनकी बहन priyanka gandhi उस सीट से चुनाव लड़े। हालांकि rahul gandhi की तरफ से इस बात का भी जिक्र किया गया है कि wayanad और raebareli दोनों से ही मेरा इमोशनल कनेक्शन है, लेकिन priyanka gandhi अब सियासत में एंट्री करने जा रही है। पहली बार ये मौका होगा जब priyanka gandhi अपना पहला चुनाव लड़ने वाली है wayanad सीट से, चूंकि अब wayanad सीट rahul gandhi छोड़ देने वाले हैं। आपको याद होगा जब दो हज़ार उन्नीस में अमेठी और wayanad दोनों से चुनाव लड़ा, wayanad से उस वक्त भी rahul gandhi ने जीत दर्ज की, लेकिन अमेठी हार गए थे। इस बार कांग्रेस के खाते में गई अमेठी सीट भी, और खुद जब rahul gandhi ने wayanad और raebareli से चुनाव लड़ा तो जीत यहां पर दर्ज की, लेकिन अब wayanad वो देने वाले हैं अपनी बहन priyanka gandhi को।
प्रियंका wayanad से चुनाव लड़ेगी, मगर मैं भी पीरियोडिकली wayanad जाऊंगा और जो वायदे हमने wayanad को किए थे उनको हम पूरा करेंगे। raebareli का पुराना रिश्ता है, काफ़ी खुशी हो रही है कि मैं उनको फिर से रिप्रेजेंट करूंगा, मगर आसान निर्णय नहीं था, मुश्किल निर्णय था क्योंकि जुड़ाव दोनों के साथ है।
बड़े सोच समझ के आ, हमने तय करा कि wayanad से खाली सीट पे प्रियंका जी लड़ना चाहिए और इसीलिए हम पार्टी के ओर से और मेरे ओर से उनको धन्यवाद देता हूं कि हमारी बात को उन्होंने रखी है और माना है दोनों ने। इसीलिए मैं आपके सामने आके डिक्लेयर कर रहा हूं कि दोनों, एक तो raebareli सीट रहेगी और wayanad में भी वो प्रियंका जी रहने से वहाँ के लोगों को भी एक हिम्मत मिलेगी।
raebareli के साथ तो मैं मेरा बहुत ही पुराना रिश्ता भी है और बीस सालों से मैंने काम किया है दोनों raebareli और अमेठी में, तो वो रिश्ता तो कहीं मतलब किसी भी तरह से टूट नहीं सकता। उसको कायम रखने के लिए हम दोनों हैं और भैया की मैं मदद raebareli में भी करूंगी और जैसे इन्होंने कहा हम दोनों raebareli में भी हम दोनों मौजूद होंगे और wayanad में भी।
दोनों को दोनों को दो सांसद मिल रहे हैं, <laughs> सिंपल सी बात है।